नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले nflox tz tablet के बारे में। कौन सा कंडीशन में आप इस nflox tz tablet को उपयोग कर पाएंगे, क्या इसके डोजेज है, कौन इसे मैन्युफैक्चरिंग करता है, कौन सा इंग्रेडिएंट इस nflox tz tablet के अंदर यूज किए गए हैं। यदि दोस्तों आप इस nflox tz tablet को लेते हैं, क्या आपको बेनिफिट्स देखने को मिल सकते हैं, क्या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, पूरी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको देने वाले हैं। यदि आपने अभी तक medicine with Swaraj YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आइए जानते हैं इस nflox tz tablet के अंदर आपको कौन कौन सा इंग्रेडिएंट देखने को मिलते हैं। norfloxacin 400 सौ M G and tinidazole 600 M G उपयोग किए गए। दोस्तों लैबोरेट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। 10 टैबलेट की एक स्ट्रिप आती है जिसकी एमआरपी एक सौ बीस रुपये पचहत्तर पैसे के अंदर आपको कोई भी केमिस्ट एंड मेडिकल शॉप में अवेलेबल देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों पर टैबलेट आपका 10 से 12 रुपये पड़ेगी। और दोस्तों इस nflox tz tablet का जो एमआरपी है वो समय के साथ कम ज़्यादा होते रहते हैं। अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों कौन कौन सा कंडीशन में आप इस nflox tz tablet को उपयोग कर पाएंगे। दोस्तों ये एक एंटीबैक्टीरियल टैबलेट है, डायरिया तथा डिसेंट्री जिसे हम हिंदी से दस्त और पेचिस बोलते हैं, इसके अलावा भी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन को भी ठीक करने के लिए इसे यूज किए जाते हैं। यदि दोस्तों किसी व्यक्ति के अंदर यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, पेशाब में दर्द या फिर पेशाब में जलन होना, इस कंडीशन में भी इस nflox tz के यूज किए जाते हैं। अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों क्या इसके डोज है। डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग इसके डोसेस प्रिस्क्राइब करते हैं, फिर भी एक एडल्ट व्यक्ति एक एक गोली दिन में दो टाइम खाना खाने का बाद ले सकते हैं। दोस्तों यदि आप इस nflox tz tablet को लेते हैं क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं? तो दोस्तों इसके तो ज़्यादातर साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन किसी किसी व्यक्ति को साइड इफेक्ट देखने को मिल जाती है, जैसे headache, dry mouth, dizziness, loss of appetite. यदि इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट आपको इस nflox tz tablet को लेने के बाद देखने को मिलती है, इस टैबलेट को आप लेना तुरंत बंद कर दें और आपके नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट करें। अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों कौन कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इस nflox tz tablet को लेना है। दोस्तों यदि आप पहले से कोई एंटीबायोटिक टैबलेट को सेवन कर रहे हैं, उस सिचुएशन में आप इस nflox tz को सेवन ना करें। यदि आपको किडनी और लीवर से जुड़ी कोई भी समस्या है, इस nflox tz को भी आप उपयोग ना करें। और दोस्तों अल्कोहल लेने से पहले या फिर लेने का बाद में इस nflox tz को आप उपयोग ना करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ nflox tz tablet के बारे में पूरी जानकारी आपको मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।